हेलो डियर स्टूडेंट, आज हम ऑनलाइन क्लास में बीए पार्ट प्रथम के Practical Geography प्रश्न पत्र की बात करेंगे। इसके अंतर्गत डियर स्टूडेंट हम Water Budget ग्राफ की बात करेंगे। जल बजट जो ग्राफ या आरेख है, जल बजट या जल संतुलन आरेख के द्वारा किसी स्थान पर वर्ष के भिन्न-भिन्न महीनों में जल के अधिशेष यानी सरप्लस तथा अभाव की औसत दशाएँ या मात्राएँ प्रकट की जाती हैं। इस आरेख की रचना करने के लिए पहले दिए हुए स्थान के औसत मासिक वर्षा के आंकड़ों को दंड आरेख अथवा साधारण रेखिक आलेख के द्वारा प्रकट करते हैं। तत्पश्चात इस आरेख पर तत्पश्चात इस आरेख पर डियर स्टूडेंट उस स्थान के औसत मासिक विभव वाष्पन वाष्पोत्सर्जन प्रकट करने वाले दंड आरेख का अध्यारोपण कर देते हैं। इस आरेख की रचना विधि एवं उपयोगिता पढ़ने से पूर्व वर्षणन एवं विभव वाष्पन वाष्पोत्सर्जन शब्दों का अर्थ डियर स्टूडेंट समझना आवश्यक है। धरातल पर वायुमंडल से प्राप्त आर्द्रता का निक्षेप वर्षणन कहलाता है और इस प्रकार वर्षा, हिम, ओला व ओस आदि सब वर्षणन के ही विभिन्न रूप हैं। प्रत्यक्ष वाष्पन एवं पेड़ पौधों की वाष्पोत्सर्जन क्रिया के द्वारा भूभाग के जल का पुनः वायुमंडल में लौट लौटना वाष्पोत्सर्जन डियर स्टूडेंट कहलाता है। वाष्प वाष्पोत्सर्जन दो प्रकार का होता है, विभव वाष्पन वाष्पोत्सर्जन और यथार्थ वाष्प वाष्पोत्सर्जन। धरातल पर जल की लगातार पर्याप्त आपूर्ति बनाए मानते हुए वाष्पन वाष्पोत्सर्जन की सैद्धांतिक रूप से अधिकतम मात्रा को विभव वाष्पन वाष्पोत्सर्जन कहते हैं तथा वाष्पन वाष्पोत्सर्जन की प्रेरित वास्तविक मात्रा यथार्थ वाष्पन वाष्पोत्सर्जन कहलाती है। अतः स्पष्ट है कि धरातल पर यथेष्ट आर्द्रता के अभाव में यथार्थ वाष्पन वाष्पोत्सर्जन की मात्रा भी कम हो जाएगी। इसके विपरीत अधिक वर्षा व कम वाष्पन वाले क्षेत्रों में यथार्थ वाष्पन वाष्पोत्सर्जन एवं विभव वाष्पन वाष्पोत्सर्जन की मात्राएँ एक दूसरे के समान हो जाएँगी।
जल बजट के सिद्धांत की सिद्धांत को को विकसित करने का श्रेय सी वारेन थॉर्नथवेट नामक अमेरिकन भूजलवायु शास्त्री को दिया जाता है। उसने 1948 में प्रकाशित अपने एक लेख में यह बताया था कि धरातल के मृदा आवरण में विभव वाष्पन वाष्पोत्सर्जन हेतु 10 सेंटीमीटर जल धारण करने की डियर स्टूडेंट क्षमता होती है। जब वर्षणन की मात्रा जल की आवश्यकता अर्थात विभव वाष्पन वाष्पोत्सर्जन की मात्रा से कम हो जाती है तो एक निश्चित समय तक मृदा आवरण में संचित आर्द्रता से इस कमी की पूर्ति हो जाती है। संचित आर्द्रता के समाप्त होने पर जल का अभाव परिलक्षित होता है। इसके पश्चात जब विभव वाष्पन वाष्पोत्सर्जन की तुलना में वर्षणन की मात्रा अधिक हो जाती है तो इस अतिरिक्त जल से पहले मृदा आवरण की आर्द्रता का पुनः पूरण होता है तथा शेष अतिरिक्त जल अधिशेष के रूप में धरातल पर बहने लगता है। इस आरेख का कृषि कार्य में विशेष महत्व डियर स्टूडेंट होता है। एक एग्जाम्पल है कि इन आंकड़ों के माध्यम से डियर स्टूडेंट हमें जल बजट ग्राफ की रचना करनी है। इसमें ऊपर का जो कॉलम है उसमें जनवरी से लेकर के दिसंबर तक के महीनों के नाम है। उसके बाद में नीचे की जो दो कॉलम है उसमें औसत वार्षिक औसत वर्षा सेंटीमीटर में है। हर महीने में जो वर्षा हुई है जैसे 2.4 सेंटीमीटर है, 2.2 फरवरी में, मार्च में 1.5, ऐसे बारह महीनों की मासिक वर्षा लिखी हुई है। फिर उसके बाद में औसत विभव वाष्पन वाष्पोत्सर्जन सेंटीमीटर में जनवरी में 10 है, फरवरी में 12.5, इस प्रकार से बारह महीनों का वाष्पोत्सर्जन लिखा हुआ है, यानी कितनी वर्षा प्राप्त हुई और उसका कितना वाष्पोत्सर्जन वाटर का हुआ। इसके दो आंकड़े हैं और इन दो आंकड़ों को लेकर के हमें वाटर बजट ग्राफ की डियर स्टूडेंट रचना करनी है। तो अब सरल दंड आरेख की भांति एक आधार रेखा खींचिए तथा उस पर जनवरी, फरवरी, मार्च आदि महीनों को समान दूरी के अंतर पर बारह चिन्ह अंकित करके प्रकट करते हैं। यानी ग्राफ के ऊपर हम समान दूरी के ऊपर जो हॉरिजॉन्टल अक्ष है उसके ऊपर जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल ऐसे करके बारह महीनों के नाम समान दूरी पर लिख लें। आधार रेखा के बाएं सिरे पर एक ऊर्ध्वाधर रेखा खींचिए यानी वर्टिकल रेखा खींचिए तथा इस रेखा पर सेंटीमीटर की मापनी बनाइए।
उसमें हमने इसके ऊपर हमें वाष्पोत्सर्जन के आंकड़ों को लिखना है। हमारे जो आंकड़े हैं उनका मैक्सिमम देखना है कि कितना मैक्सिमम है, उसके अकॉर्डिंग हम अपनी मापने को उसमें निर्धारित करते हैं। इस पर आधार रेखा पर पहले पहले परस्पर मिले हुए दंडों के द्वारा औसत मासिक वर्षा प्रदर्शित करते हैं। उसके पश्चात इस आधार रेखा पर औसत विभव वाष्पन वाष्पोत्सर्जन के आंकड़ों को दूसरे दंड दंड बनाकर प्रकट करते हैं। दोनों प्रकार के दंडों का अंतर स्पष्ट करने के लिए किसी भी एक प्रकार के दंडों की परिच्छेदिकाओं को खंडित या दोहरी रेखा से डियर स्टूडेंट बनाया जाता है। चित्र को देखने से ज्ञात होता है कि ये जो जनवरी से जून तक वर्षणन की तुलना में विभव वाष्पोत्सर्जन की मात्रा डियर स्टूडेंट अधिक है, जिससे इस अवधि में जल का अभाव स्पष्ट रूप से दृष्टिगोचर होता है। जल के अभाव की मा, की यह मात्रा जनवरी में सात पॉइंट छः, फरवरी में दस पॉइंट तीन, मार्च में अठारह पॉइंट पाँच, अप्रैल में उन्नीस उनतीस पॉइंट वन, मई में छत्तीस पॉइंट वन तथा जून में बाईस पॉइंट पाँच सेंटीमीटर के बराबर है। जुलाई से सितंबर तक विभव वाष्पन वाष्पोत्सर्जन की तुलना में वर्षणन की मात्रा डियर स्टूडेंट अधिक है। जुलाई से सितंबर के प्रारंभिक दिनों तक विभव वाष्पन वाष्पोत्सर्जन के पश्चात बचा वर्षा का जल मृदा आवरण की आर्द्रता को पुनः पूर्ण करता है तथा शेष सितंबर माह का अधिशेष जल धरातल पर बह जाता है। अक्टूबर से दिसंबर तक वर्षणन की अपेक्षा विभव वाष्पन वाष्पोत्सर्जन की मात्रा पुनः अधिक हो जाती है और अक्टूबर के अंतिम सप्ताह तक मृदा आवरण में संचित आर्द्रता से जल की कमी पूरी हो जाती है, परंतु उसके बाद जल का अभाव बना रहता है। इन तीन महीनों में 24.6 सेंटीमीटर जल का अभाव रहता है। इसे जो हमने क्वेश्चन का एग्जाम्पल लिया उसके आधार पर आरेख में सितंबर और अक्टूबर माह के स्तंभों में खींचे गए ऊर्ध्वाधर रेखाएं क्रमशः मृदा आर्द्रता के पुनः पूरण तथा मृदा आर्द्रता के उपयोग की अवधि इंगित करती हैं। संक्षेप में इस जनपद में जनवरी से जून तथा अक्टूबर के अंतिम सप्ताह से दिसंबर तक जल का अभाव रहता है और जिसकी कुल मात्रा 124.1 प्लस 24.6 बरोबर यानी 148.7 सेंटीमीटर है। यहाँ केवल सितंबर में जल का अधिशेष रहता है जिसकी कुल मात्रा केवल 0.7 सेंटीमीटर है। यानी हमने गाजियाबाद जनपद का एक एग्जाम्पल लिया डियर स्टूडेंट। तो इस वाटर बजट जो ग्राफ है उसके माध्यम से डियर स्टूडेंट हमें जल के अधिशेष या अभाव का पता लगता है। उसके अकॉर्डिंग किसान डियर स्टूडेंट अपनी कृषि फसलों का निर्धारण कर सकता है। यदि सूखा और बाढ़ की स्थिति है तो उसके अकॉर्डिंग वाटर बजट को का मैनेज डियर स्टूडेंट कर सकता है। तो बजट वाटर बजट जो है उसके माध्यम से हमें किस महीने में वाटर अधिशेष है, किस महीने में कम है, उसके अकॉर्डिंग उसका हमें खर्च या उसका उसी के अनुसार उपयोग किया जा सकता है। तो डियर स्टूडेंट, आपको कोई भी एग्जाम्पल लेकर के जिसमें बारह महीने के आंकड़े हों, उसमें औसत वर्षा के आंकड़े हों, औसत विभव वाष्पन वाष्पोत्सर्जन के आंकड़े हों, उन आंकड़ों के आधार पर हम ग्राफ पेपर के ऊपर या प्लेन शीट के ऊपर जो लाइनिंग पेज के ऊपर हमें क्वेश्चन हल करना है और ग्राफ पेपर पे या जो प्लेन शीट है उसके ऊपर हमें माप निश्चित मापने के अनुसार हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल सिरों के ऊपर सबसे पहले हमें औसत वर्षा का डंडारेख बनाना है और उसके बाद में उसमें उस पे वाष्पन वाष्पोत्सर्जन के डंडारों को अध्यारोपित करना है। तो इस प्रकार से water budget diagram dear student हमारा तैयार हो जाएगा और निश्चित रूप से आप उसको बनाने में सफल होंगे। Thank you dear student.